हन से दूध बहाने लग गई यां यम ना नती तो लागे दूध देशी गाय दिखा रहा हूँ आज की वीडियो में थारपार का नसल की स्वेथ सुन्दरी है बहुत खूबसूरत है और एक बड़े साइज का अडर है शांदार दूध चमता के साथ गाय ताजा ब्याई भी है और नीचे बचडी है फीमेल काफ है कली इसका जनम दिन था यानि की कली इसने पहली बार इस दुनिया में कदम रखा है आज की वीडियो में आपको इसकी मिलकिंग दिखाऊंगा आप अंतर तक वीडियो देखिएगा नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं फारम टोक और मैं जैपाल सिंग राठोड हर घर देशी गोवन्स हर खूटे देशी गोवन्स इस मुहिम को पूरा करने के लिए आज की इस वीडियो में आपको एक स्वेट सुंदरी थारपारकर नसल की गाये और उसके साथ थारपारकर नसल की फिमेल का बचड़ी जो की ताज़ाब एईवी एस सेल की लिए अविलेबल है वै दिखा रहा हूँ अगर आज आप भी आप इस चैनल पर नए है हमारे इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले नस्दीक दिये गए बेल आइकन पर क्लिक कर ओल नोटिफिकेशन बेल दबाएं ताकि आने वाले हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको रेगुलर मिले और सबसे पहले मिले बारी बरकम बोडी स्टेक्चर है एक बारी बोडी स्टेक्चर के साथ सुन्दर माथे का शेप बारी जालर सुन्दर नाभी एवरेज साइज का हमप और सुन्दर अडर क्वालिटी गाय अपने दूसरे ब्यांत के अंदर है सेकिंड लेक्टेशन है और कली इसने एक सुन्दर फीमेल का बचडी को जन्म दिया है लोटरी के समान है बचडी आज दूसरा दिन है खाल्टी बाल्टी देख सकते हैं आप लगबग बारा से तेरा लीटर दू तयार बताये गया है दो दिन की बैयुवी के थनों की दार भी आप जाच कर सकते हैं थन मुठिया थन है और काफी सुन्दर साइज और शेप में हैं काफी सुन्दर गोल मटोल और ऐसी एडर क्वालिटी है जो आगे की तरफ तो है इस आधी साथ पीछे की दरफ भी अधिक साइज में है शुरंदर जी इस गाये को सैल के लिए अवेलबल करवा रहे हैं जो विलेज कमीनपुरा डिस्टिक्ट शिरिगंगानगर राजस्थान के रहने वाले हैं इनके मोबाइल नंबर है डबल नाइन दूढका आख्लन कर पाएं सही आखलन आफ दूढका तभी कर पाएंगे जब फु लेक 11,000 रुपीज डिमांड की गई है 12-13 लीटर दूद यानि की खीस अभी तयार बताया गया है और दूद चमता 17-18 लीटर की हमें बताए गई है आपको यह गाय कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर से बताएगा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक बटन जरूर से दब दें और अपने गोपालक मित्रों रिस्तिदारों के साथ इन वीडियो को अधिक शदिक शेयर करें गाय ताजया प्याइवी इसलिए बच्छडी को आपको चाहिए कि इसके वजन का 10 प्रतिशत तक दूद जरूर से पिलाए जो सुरू का कोलेश्टरम यानि की खीस रहता ह जरूर से पिलाए जाना चाहिए गाय अच्छी लगी हो तो लाइक बटन भी जरूर से दबाएं धन्यवाद दोस्तों